हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all are very good. And ये 22 जून का ही CURRENT AFFAIRS है और चूँकि आपको पता ही है कि दो तीन दिन CURRENT AFFAIRS ब्रेक हो गया था, CURRENT AFFAIRS छोड़ना नहीं है, इसलिए नहीं छोड़ना है क्योंकि CURRENT AFFAIRS बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होता है, बहुत ज़्यादा ईजी होता है और वो आपको रेगुलरली पढ़ना होता है। अभी चूँकि जो CURRENT AFFAIRS पढ़ेंगे वही एग्ज़ाम में आएगा, ज़्यादा चांसेज उसी के रहते हैं, तो आपको इस पर पूरा फोकस बना के रखना है। तो 21-22 जून का मैंने इसमें रखा है, फिर 23 और 24 जून का हम कल देखेंगे, कल सुबह में, तो इसी टाइम में ज़रूर देखिएगा आप। और आप WhatsApp नंबर ये मेरा है, इस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको 499 में GK GS की पेड क्लास शुरू करनी है और अगर आपको रीजनिंग की क्लास भी ज्वाइन करनी है जिसका भी फ़ी बहुत ही कम रखा गया है, तो आप इस पर संपर्क कर सकते हैं। बहुत मेहनत लगती है कंटेंट बनाने में, तो please like the video and Telegram पे इसकी पीडीएफ मैंने भेज दी है। पहला क्वेश्चन है world competitiveness index 2021 topper country, यानी विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक में टॉप पर कौन है? तो विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक में स्विट्जरलैंड जो है वो टॉप पे है, स्विट्जरलैंड। अब ये स्विट्जरलैंड जो है ये यूरोप की देश है, यूरोप की कंट्री है। यूरोप के बारे में आपको पता होगा कि ये जो स्विट्जरलैंड आपको दिख रहा होगा ना, ये एक इस कलर का देश, ये है स्विट्जरलैंड। इसकी राजधानी है बर्न, ठीक है। और स्विस फ्रैंक यहाँ की करेंसी है, स्विस फ्रैंक, ठीक है। ये यूरो नहीं है यहाँ की करेंसी। मैंने बताया था बहुत सारे देशों में यूरो करेंसी है, लेकिन यहाँ यूरो नहीं है, स्विस फ्रैंक, ठीक है। अगला है रोमानिया, पोलैंड, यूनाइटेड किंगडम, ये आसपास में आपको दिख रहा होगा बड़े बड़े देश हैं, सबकी राज्य राजधानी आपको पता होनी चाहिए। बाकी डिटेल हम लोग GK GS देखेंगे थोड़ी देर में। टू दूसरा क्वेश्चन है deep ocean mission launched by. अब ये डीप ओशियन मिशन लॉन्च किया गया है, वो किसने लॉन्च किया है, कौन से मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो ये जैव विविधता एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने ये लॉन्च किया है, ठीक है। जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी एवं environment minister ministry. Next question, पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग विकसित करने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? पर्यावरण के क्षेत्र में चूंकि भूटान एक ऐसा देश है जो पर्यावरण रूप से बहुत ही मजबूत और बहुत ही अच्छा देश है, यहाँ वो एनवायरनमेंट की बहुत कद्र होती है, तो इसी देश के साथ इसका समझौता किया गया है, ठीक है। तो ये हो गया भूटान। हाल ही में किसने कोविड नाइन्टीन फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए एक कस्टमाइज्ड क्रैश कोर्स शुरू किया है? तो ये नरेंद्र मोदी ने शुरू किया था कस्टमाइज्ड क्रैश कोर्स। अब क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि कस्टमाइज्ड क्रैश कोर्स भाई किसके लिए शुरू किया गया, तो एफ एल डब्ल्यू देखिए एफ एल डब्ल्यू और एच सी डब्ल्यू में आपको अब अंतर जानना चाहिए कोरोना के बाद। एक होता है health care worker, doctor, nurse, वहाँ हॉस्पिटल स्टाफ जितनी है वो, और एक फ्रंट लाइन वर्कर होते हैं जो एफ एल डब्ल्यू कहे जाते हैं। इसमें क्या होता है, एन जी ओ के वर्कर होंगे, टीचर होंगे, या फिर जिसको भी सरकार इस काम में लगा दे। तो समझ में आ गया होगा आई थिंक, कमेंट करके बता सकते हैं एफ एल डब्ल्यू और, अ, एच सी डब्ल्यू समझ में आया या नहीं। ठीक है, तो इसके लिए कस्टमाइज क्रैश कोर्स ताकि तैयारी अच्छी रहे, तो ये नरेंद्र मोदी ने शुरू किया है। नेक्स्ट है वर्ल्ड रिफ्यूजी डे। तो वर्ल्ड रिफ्यूजी डे 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस ये मनाया जाता है, विश्व शरणार्थी दिवस। जून महीने के सारे रिवीजन करेंगे हम लोग, मई महीने के जो भी थे दिन दिवस उसकी वीडियो आ चुकी है, जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन है Ebrahim Raisi elected president of which country, ये किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो ये ईरान के राष्ट्रपति चुने गए हैं इब्राहिम रईसी, इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, ठीक है, इसको जरूर याद रखिएगा, Ebrahim Raisi. Card tokenization launched by, card tokenization किसने लॉन्च किया है? तो कार्ड टोकनाइजेशन ये एसबीआई ने लॉन्च किया है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। कार्ड के जगह पे एक टोकन टाइप एक कार्ड होगा, ओरिजिनल कार्ड नहीं होगा। मान लो उस कार्ड से आपका सारा काम हो जाएगा और उस कार्ड को ना हैक करने का ना चोरी करने का कोई डर रहेगा। ठीक है, अगला है एस सी ओ यानी Shanghai cooperation meeting, Indian representative या इंडियाज रिप्रेजेंटेटिव। तो ये थे एस सी ओ में, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में अजीत डोभाल, ये शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में भारत की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव थे। नेक्स्ट है Indian origin appointed in Canada supreme court. तो भारतीय मूल के कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जो कनाडा सुप्रीम कोर्ट में इनका अपॉइंटमेंट हुआ है? ये है महमूद जमाल, ठीक है, महमूद जमाल। नेक्स्ट है डब्ल्यू एच ओ ने आधिकारिक तौर पर किस देश में दूसरे इबोला के प्रकोप के अंत की घोषणा की है? तो ये गिनी, गिनी में इन्होंने घोषणा किया है कि इबोला का प्रकोप अब खत्म हो चुका है। गिनी अफ्रीका का एक कंट्री है। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Snowflake global innovation partner of the year award, तो ये एल एंड टी इन्फोटेक ने ये अवार्ड जीता है। L and T Larsen and Toubro Infotech, इसने ये जीता है स्नोफ्लेक ग्लोबल इनोवेशन पार्टनर, ठीक है, एल एंड टी इन्फोटेक। संयुक्त राष्ट्र का लैंड फॉर लाइफ अवार्ड 2021, संयुक्त राष्ट्र का लैंड फॉर लाइफ अवार्ड 2021 श्याम सुंदर इनको मिला है। अगला है, केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई आईबीपीएस योजना के तहत दूसरे स्थान पर कौन रहा है? तो केंद्र सरकार द्वारा आईबीपीएस योजना के तहत दूसरे स्थान पे तमिलनाडु रहा है, तमिलनाडु दूसरे स्थान पे, ठीक है, ये याद रखना है। अगला है यूएनजीएस, यूएनजीसी यानी कि यूएनजीसी ने एसडीजी यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पायनियर्स के रूप में किसे मान्यता दी है? तो ये सुमंत सिन्हा को इन्होंने मान्यता दी है। टुमारोलैंड 2021 समारोह को किस देश ने रद्द किया है? तो ये बेल्जियम ने रद्द कर दिया है Tomorrowland 2021। Green fungus first case found in, green fungus का पहला केस कहाँ पाया गया है? तो ये मध्य प्रदेश में पाया गया है। हाल ही में दो अर्धशतक लगाने वाली सबसे कम उम्र की महिला कौन बन गई है? तो दो अर्धशतक इन्होंने लगा दिया है, शेफाली वर्मा इनका नाम है और इन्होंने दो अर्धशतक लगा दिए हैं। अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय में मुख्य अभियोजन के रूप में किसने शपथ ली है? तो ये करीम खान ने शपथ लिया है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं जीएस रिवीजन का पॉइंट ऑफ व्यू हमारे पास क्या-क्या है। तो एक तमिलनाडु है जिसकी राजधानी चेन्नई है और तमिलनाडु में चेन्नई पोर्ट भी है और एयरपोर्ट भी है, ठीक है। पिछले दिन हमने चेन्नई के बहुत ही अच्छे से GK GS रिवीजन किए थे, तो जिन्होंने भी पिछला नहीं देखा प्लीज़ देख लेना, क्योंकि वहाँ आपका टाइम ये बच जाएगा, ठीक है। गिनी जो है ये एक अफ्रीका का देश है, ये आपको याद रखना है, इससे ज़्यादा इससे कुछ नहीं पूछा जाएगा। अजीत डोभाल के बारे में आप जानते हैं, S C O Shanghai cooperation organisation, इसकी स्थापना कब हुई थी मैंने बहुत बार बताया है, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो शंघाई बीजिंग में है, और इसके जो मेंबर कंट्री हैं उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो अगर आपको याद है तो काइंडली कमेंट करें, मैं उस कमेंट को पिन करूंगा। बहुत अच्छे अच्छे लोग कमेंट करते हैं, उपासना तिवारी, प्रियंका और राजा जायसवाल, एक है युवराज करके उनकी आईडी है, वो बहुत लोग कमेंट करते हैं तो मुझे खुशी होती है, ठीक है। अगला है Ebrahim Raisi elected president of which country. Ebrahim Raisi किस देश के राष्ट्रपति चुने गए? तो ये ईरान के चुने गए हैं। वर्ल्ड ईरान की राजधानी है तेहरान, लेकिन करेंसी है इसकी तोमान। तो ईरान और भूटान का एक ऊपर क्वेश्चन में बात हुआ था, तो हम लोग दोनों देखेंगे। देखिए ईरान ये है, ठीक है ना, ईरान ये हो गया, ये हो गया ईरान, और ये हो गया भूटान, थिम्पू आपको छोटा सा देश यहाँ पे दिख रहा है। तो ये दो देश हैं जो कि ज़रूरी है। ईरान की राजधानी ये हो गई तेहरान, और तोमान यहाँ की करेंसी हो गई, अभी चेंज की गई है तोमान, तो जरूरी रखना। यहीं इब्राहिम रईसी चुने गए हैं। और अगला पॉइंट ऑफ व्यू भूटान में याद रखना है, भूटान की राजधानी है थिम्पू, और टुग्रिक, टुग्रिक यहाँ की करेंसी है, टुग्रिक, ठीक है। तो CURRENT AFFAIRS उतनी ही देर पढ़ो जितनी देर ज़रूरत हो। पचास मिनट CURRENT AFFAIRS एक घंटा पढ़ के कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन तो उतने ही आएंगे, तुम दस मिनट पढ़ो या दस घंटे पढ़ो।
तो बाकी सब्जेक्ट भी पढ़ना ज़रूरी है। थाईलैंड की राजधानी कहाँ है? बैंकॉक। अब हम इस पार्ट को पूरा अच्छे से आज पढ़ेंगे। एशिया है तो बहुत ज़रूरी है। हालांकि ज्योग्राफी के मैप सीरीज में मैंने बड़े अच्छे से इसे पढ़ाया है, तो वो भी आपको देखना चाहिए। जितना भी प्लेलिस्ट है ना, काइंडली सबको विजिट करो भाई लोग, क्योंकि बहुत वो काम आता है। तो ये थाईलैंड है, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक है। कंबोडिया, कंबोडिया की राजधानी नोमपेन है। लाओस की राजधानी वियंतियाने है और वियतनाम की राजधानी हनोई है। ये देखिए, ये चारों देश तो आपको याद ही होने चाहिए। फिलीपींस है, फिलीपींस की राजधानी मनीला है और यहाँ की करेंसी पेसो हो जाती है फिलीपींस की। फिर हम बात करते हैं मलेशिया, मलेशिया की राजधानी है कुआलालंपुर। ये दोनों आइलैंड जो आपको दिख रहे हैं। और दुनिया का सबसे ज़्यादा संख्या में जहाँ आइलैंड है यानी द्वीप समूह है वो है इंडोनेशिया। इसकी राजधानी पहले थी जकार्ता, ठीक है। इसकी राजधानी बदल कर दी गई ईस्ट में यानी कि पूर्वी कालीमंतन, कालीमंतन जो कि किस कालीमंतन, क्यों? क्योंकि यहाँ जलमग्न होने की वजह से जकार्ता डूब गया और उसकी वजह से ये राजधानी बदला गया। और ये ईस्ट कालीमंतन जो है ये बोर्नियो आइलैंड पे है, ये बोर्नियो पे है, ठीक है। ये एकदम याद रखना, यही सब फैक्ट पूछे जाएंगे। दूसरे यूरोप ऑस्ट्रेलिया के पूछे ना पूछे, लेकिन ये तो ज़रूर पूछेगा क्योंकि एशिया है और इसी महादेश में हम रहते हैं। और आप उठा के देख लो, इसी से सवाल पूछा भी गया है। अभी इजराइल में युद्ध चल रहा था, इजराइल का पूरा जगह, लोकेशन, आसपास के देश सब कुछ याद होना चाहिए। राजधानी, वहाँ की संसद का नाम, वहाँ की कौन से अभी नए राष्ट्रपति चुने गए हैं, कौन से प्रधानमंत्री, ये एकदम याद करके रखो, ठीक है। इसी बात पे आप बताइए, इजराइल के नए पीएम जो चुने गए हैं, पिछले CURRENT AFFAIRS में हमने पढ़ाया था, उनका नाम क्या है, नए पीएम इजराइल के, ठीक है। इंडोनेशिया आपने देख लिया, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और इसके नीचे जो कंटिनेंट है वो ऑस्ट्रेलिया आ जाता है। फिर छोटे-छोटे यहाँ पे देश आएंगे, ये साउथ चाइना सी है जिसपे चीन अपना दावा करता है, फिलीपींस सी है, ईस्ट चाइना सी है, और ये आइलैंड कंट्री में एक छोटा सा जापान यहाँ देश है। फिर उसके ऊपर ये हो जाएगा जापान, और इसी पे हिरोशिमा और नागासाकी पे परमाणु बम अटैक किया गया था। फिर यहाँ पे दो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया आते हैं। अभी बात हुई थी शंघाई की जो कि चीन में है, तो ये हो गया चीन और ये हो गया बीजिंग, ठीक है। तो ये चीन के मेन मेन कंट्री हैं। वुहान आपको यहाँ दिख रहा होगा, वुहान से ही कोरोना वायरस बाहर निकला था, ठीक है। तो ये सब मैप में आपको याद होना चाहिए। ऊपर है रसिया, रसिया की राजधानी है मास्को, और मास्को है यूरोप में, यानी रसिया जो है यूरोप और एशिया दोनों देश में फैला हुआ है, और इसकी करेंसी है रूबल। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रहने देंगे। इजराइल के जो पीएम हैं उनको आप बता सकते हैं वो उनका नाम क्या है और किस पार्टी से हैं, और इजराइल की राजधानी क्या है, इजराइल की संसद का नाम क्या है, ठीक है। Thank you so much for watching. और भी वीडियोस 2 मिनट GK GS series आएंगे, जरूर देखिएगा। Thank you so much.